नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बेहद ही असरदार अमल। छोटा सा अमल है लेकिन इतना असरदार है कि जिसने भी ये अमल किया है उसे सौ फीसदी कामयाबी मिली ही मिली है। लेकिन अमल करने के लिए उसे समझना बेहद ज़रूरी होता है। जिस तरीक़े से अमल को बताया जाए उसी तरीक़े से इसे करना होता है, तभी बेहतर रिज़ल्ट हासिल होगा। तो चलिए आज का अमल शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कोरा कागज़ लेना होगा, फिर चौकोर बॉक्स बनाने हैं, मतलब छः खाने बना लेने हैं ऐसे जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और इन छः खानों में आपको सात सौ छियासी लिख देना है, जैसे कि मैंने यहाँ लिख रखा है। और ये लिखने के बाद पेपर की उल्टी साइड में अपनी मोहब्बत का नाम आप लिखेंगे। देखिए सबसे पहले यहाँ ऊपर अपनी मोहब्बत का नाम लिखना है, जिस भाषा में भी लिखना चाहें, जिस ज़ुबान में भी लिखना चाहें। फिर प्लस बनाकर उसके नीचे अपना नाम लिखें, ये प्लस बनाया, फिर उसके बाद यहाँ पर अपना नाम आप लिखें। ये बस छोटा सा अमल करना है, लेकिन इस अमल का टाइम, वक्त मुकर्रर है। नाजरीन, जब आप सोकर उठते हैं, सूरज निकलता है, तो सूरज निकलने से पहले यानी चार बजे के बाद से छः बजे तक इसको कर लेना है। इस नक्श को फिर फोल्ड करना है। इस तरीके से नाम जो लिखे हैं वो बाहर की साइड रहने चाहिए। दो तीन तह बना लें, जैसे देखिए ये बाहर की साइड रहना चाहिए, दो तीन इसकी तह बना लें। ये देखिए बाहर नाम दिखाई दे रहे हैं। अब आप इसको कहीं साफ मिट्टी में जाकर दबा दें और इसको कोई जहां देख ना सके। आप इसे जंगल में भी दबा सकते हैं क्योंकि वहां आसानी से कोई आता जाता नहीं है। फिर जिसके लिए आप ये अमल करेंगे, तीन दिन के अंदर अंदर वो आपके पास आ जाएगा, उसके दिल में आपके लिए प्यार पैदा हो जाएगा। और फिर देर मत कीजिए और जल्दी से जल्द इस अमल को कर डालिए, क्योंकि ऐसी आसान चीज़ें ज़िंदगी में बार बार नहीं होती हैं। और हाँ, अगर आपकी मोहब्बत, आपके प्यार ने आपको ब्लॉक कर दिया है तो वो आपको ब्लॉक पर से हटा देगा और हमेशा हमेशा के लिए आपकी बात मानेगा और आपका होकर रह जाएगा। अगर कुछ बातें समझ में नहीं आई हैं तो इस वीडियो को रिपीट करके दोबारा देख सकते हैं ताकि आपकी भी खोई हुई मोहब्बत आपके पास आ जाए। इतना सस्ता अमल है कि इससे कोई भी नुकसान नहीं होगा और जल्द से जल्द आपका महबूब आपके पास होगा। तो इस वीडियो को फ़ौरन से लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो नाजरीन, लगातार स्क्रीन पर मौलाना साहब का नंबर शो हो रहा है। अगर इस वजीफ़े में, इस अमल में आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो फ़ौरन से आप जो है वो मौलाना साहब को कॉल कर लें, उनसे सारी परेशानी का हल ले लें, क्योंकि अगर दुनिया के आप किसी भी कोने में बैठे हुए हैं तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एक कॉल पर वो सारी चीज़ें आपकी बताएंगे, आपकी सारी परेशानियों का हल उनके पास है। तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप उनको एक बार कॉल ज़रूर कर लें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे आगे आपकी और परेशानियों का हल लेकर। तब तक के लिए दुआओं की गुजारिश है। अल्लाह हाफिज़।